डेट ऑफ बर्थ है 9, 18 और 27, किसी भी मंथ की हो, और क्यूरियस है ये जानने के लिए कि ये आने वाला साल 2024 कैसा रहने वाला है आप सबके लिए, तो आज मैं आपसे शेयर करूंगी 2024 की कुछ ऐसी स्पेशल खास बातें जो आप 9 नंबर, 18 नंबर और 27 वालों को ध्यान में रखनी है। Hi, this is Kiran Anand and welcome to my YouTube channel Keran NumeroVastu. दोस्तों, इससे पहले मैंने 1 टू 8 इन नंबर वालों के लिए 2024 ये ईयर कैसा जाने वाला है वीडियोस रेडी की हुई हैं। अगर आप किसी भी नंबर के बारे में जानना चाहते हैं मेरे यूट्यूब चैनल में जाके आप वो वीडियो देख सकते हैं। आज लास्ट नंबर की टर्न है, यानी कि नंबर 9 की, 18 की भी और 27 की भी। ओवरऑल इन लोगों के लिए ये साल क्या कह रहा है। अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो अच्छी लगेगी तो आप इसे लाइक भी करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी करें। वीडियो को एंड तक देखें क्योंकि बहुत अमेजिंग रहने वाली है। एंड में मैं आपको बताऊंगी कुछ टिप्स, छोटी छोटी सी कुछ रेमेडीज कि अगर आपका कुछ फ्लक्चुएट भी हो रहा है, ये ईयर कुछ अप डाउन भी दिखा रहा है, तो किस तरह से आप वो छोटे छोटे टिप्स फॉलो करके उसको आप कवर अप कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नंबर 9 के लिए। 9 नंबर यानी कि आप सब जानते हैं कि आप मार्स यानी कि मंगल से रूल करते हैं। दोस्तों, इससे पहले मैं आपको ये बताऊं कि अगर आपका डेट ऑफ बर्थ कुछ भी है 1 डेट से लेके थर्टी फर्स्ट डेट तक, अगर आप किसी भी इनमें से किसी भी 1 टू थर्टी फर्स्ट डेट तक वीडियो देखना चाहते हैं, personality traits, negative traits, tips, remedies, overall positivity को एनहांस करने के टिप्स, तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाकर वीडियोस देख सकते हैं। आज आपसे मैं कोई personality traits, negative traits इन नंबर्स के नहीं शेयर करूंगी, सिर्फ ये बताऊंगी आने वाले साल उनके लिए क्या कह रहा है। जैसा कि मैंने बताया, मंगल की एनर्जी है, मंगल की ऊर्जा से आप रूल करते हैं और साल आ रहा है two plus zero plus two plus four. इसको अगर हम सिंगल डिजिट पे लेके आते हैं तो वो आता है नंबर 8, यानी कि सैटर्न का नंबर, शनि का नंबर। सबसे पहले हम बात करेंगे कि कंपैटिबिलिटी कैसी है, क्योंकि नंबर्स की कंपैटिबिलिटी बहुत मैटर करती है। तो 9 और 8 को देखें तो बहुत ज्यादा अच्छा भी नहीं है, बहुत ज्यादा बुरा भी नहीं है। 9 नंबर क्या है? 9 नंबर है थोड़ा सा, अगर आपका वो नुमेरो चार्ट में और कुंडली में अगर मंगल आपका अच्छा नहीं है तो आपके अंदर उसके नेगेटिव ट्रेट्स थोड़े से ज्यादा होंगे। और अगर आपकी कुंडली में मंगल की पोजीशन अच्छी है, नुमेरो चार्ट में आपका मंगल एक अच्छे नंबर्स पे आ रहा है, तो आपके पॉजिटिव ट्रेट्स ज्यादा होंगे। और शनि क्या है? शनि है डिले। शनि करवाता है आपको स्ट्रगल, मेहनत करवाता है बहुत ज्यादा शनि आपको। शनि शनि कहते हैं ना, शनि शनि धीरे धीरे रिजल्ट देता है आपको, और इतना धीरे देता है कि कभी तो आप बिल्कुल ही आ, जिसे कहते हैं कि तंग हो जाते हैं कि बस बस हो गई अब। लेकिन उस बस के बाद आपको कहते हैं ना कि सहज पके सो मीठा हो, तो वो जो मिठास होती है ना वो आपको मिलती है काफी अच्छी तगड़ी मेहनत के बाद। तो इस साल जो 9 नंबर वाले हैं, 18 नंबर वाले हैं, 27 नंबर वाले हैं, इन लोगों को मेहनत बहुत ज्यादा करवाएगा।
शनि, मेहनत तो हर नंबर के लिए ही है वैसे, लेकिन किसी को क्या होता है ना कि एक थोड़ी सी मेहनत करने के बाद बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, किसी को हंड्रेड परसेंट देने के बाद बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, और किसी किसी को तो आप आप देखते होंगे ना कि बहुत मेहनत की है फिर भी रिजल्ट्स उतने आपको अच्छे नहीं मिलते। तो आप ये समझ लीजिए कि ये साल आप लोगों के लिए भी ऐसा ही है, बहुत ज्यादा मेहनत करेंगे लेकिन रिजल्ट्स आपको उसके अकॉर्डिंगली नहीं मिलेंगे। तो आपको पेशेंस रखनी है। ये जो आपका कई बार नेचर होता है ना, गुस्से में एकदम से अपने आपा खो देते हैं, एकदम से अपना कंट्रोल खो देते हैं। किसी भी, आप चाहे जॉब में हैं, आप चाहे बिजनेस में हैं, आप चाहे हाउस वाइफ हैं, चाहे आप स्टूडेंट हैं, आपसे वो पेशेंस आपके अंदर नहीं होती। जब आप कंट्रोल खो देते हैं ना, तो आप कई बार कुछ ऐसी गलतियां कर जाते हैं उस कंट्रोल को खोने से कि जो आपके बनते बनते कामों को भी बिगाड़ देती है। तो इस साल मुझे नजर आ रहा है आप कुछ ऐसी ही गलती करेंगे। तो ये वीडियो आपको वार्न करने के लिए है। जब हमें पहले से किसी बात के बारे में पता चल जाता है ना, तो हम उस चीज को अवॉइड करते हैं, गलती को रिपीट नहीं करते। और जब हमें पता नहीं होता तो हम गलती पे गलती करते रहते हैं, क्योंकि हमें पता ही नहीं है कि इस गलती से हमें आगे क्या रिजल्ट मिलने वाला है। तो आपको क्या मिलेगा, आपको इस बार, इस साल में आपको ज्यादा जो आप जल्दबाजी होगी आपकी, ज्यादा जो एनर्जी होगी आपकी, ज्यादा गुस्सा होगा, उतावलापन होगा, आपके बनते बनते कामों को बिगाड़ेगा। आप नाइन नंबर वाले हैं, एटीन वाले हैं, ट्वेंटी सेवन वाले हैं, इस साल आपको अपने किसी भी कामों में अपने से बड़ों का, बड़े बुजुर्ग जो भी हैं या फिर आप जिन्हें आ, अपना गुरु मानते हैं, आप उनकी सलाह लें। इस बार, इस साल आपको उनकी एडवाइस पे चलना है। ऐसा नहीं है कि आ, आपको हर छोटे-छोटे काम उनको पूछ कर करने हैं, लेकिन अगर आपको कोई ऐसे काम लगते हैं कि जिन पर आपका फ्यूचर बेस्ड है, आपको वो बिना सलाह के इस बार नहीं करने। अब नाइन नंबर वाले हैं आप, तो जैसे नाइन नंबर वालों के आ, उनके अंदर एनर्जी बहुत ज्यादा होती है, एक फायर बहुत ज्यादा होती है, आग बहुत ज्यादा होती है, कुछ करने की तमन्ना बहुत ज्यादा होती है। और अगर ये आपका पॉजिटिव है तो आपको पॉजिटिविटी की तरफ, आपको सक्सेस की तरफ ऊपर लेकर जाएगा। और अगर नेगेटिव है तो कई बार आपके खुद की वजह से आपके सारे काम बनते बनते बिगड़ेंगे। सोशली, समाज में आपकी डिसरिस्पेक्ट होगी। आपको कभी भी किसी दूसरे का बुरा नहीं सोचना, आपको कभी भी किसी के लिए गलत राय नहीं बनानी। आप कई बार गॉसिपिंग में पड़ जाते हैं, वो आपको चीज नहीं करनी। इस साल स्पेशली क्या, वैसे भी ओवरऑल भी आप लोगों को, अगर आप फील्ड में हैं, अगर आप रियल एस्टेट में हैं नाइन नंबर वाले, अगर आप जुडिशरी में हैं, अगर आप ऑकल्ट में हैं, ऑकल्ट के किसी भी फील्ड में हैं, अगर आप स्पोर्ट्स में हैं, ये साल आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। इस साल अगर आप टीचर भी हैं, अगर आप कंसल्टेंसी भी देते हैं, तब भी ये साल आपके लिए बहुत अच्छा जाएगा। कई बार आपने देखा होगा ना कि आपको बहुत ज्यादा चोटें लग जाती हैं, आपको फ्रैक्चर, बोन, बोन फ्रैक्चर आपको बहुत ज्यादा होते हैं। तो ये कई बार ये होता है कि न्यूमेरो चार्ट में आपका नंबर 9 मल्टीपल होके आ रहा है, आपके कुंडली में वो नेगेटिव रिजल्ट दे रहा है, उसकी कंजक्शन किसी भी गलत प्लेनेट के साथ है, गलत घर में बैठा हुआ है, तो आपको बार-बार चोट देगा। आपका जरा सा आपको कट देगा तो आपका ब्लड निकलेगा। आप खड़े-खड़े आप पैर स्लिप कर गया, आपका लिगामेंट सेल्स ब्रेक हो गए, आपका माइनर फ्रैक्चर हो गया, कई बार तो बड़ा-बड़ा भी आपका बोन का इश्यूज आ जाता है, जॉइंट पेन्स हो जाती हैं। ये सब इस साल भी आपके साथ होगा, लेकिन आपको इस साल क्या करना है, वर्कआउट बहुत ज्यादा करना है। वैसे मैंने अपने सभी नंबर्स के लिए इस साल बताया है कि आपको मेहनत बहुत ज्यादा करनी है, वर्कआउट बहुत अच्छा रखना है। वर्कआउट इतना करना है कि आपका पसीना बहे, वो पसीना आपको आपका फर्श पर गिरना चाहिए। एक दो ड्रॉप्स भी अगर आपकी गिर गई ना तो मोर देन सफिशिएंट। यही करना है 9 नंबर वालों को कि इस साल आपको पसीना बहाना है, वर्कआउट करना है, चाहे आप जिम जाएं, मेडिटेशन करें, योगा करें, क्योंकि इससे आपका विजन भी क्लियर होगा। जो आपको एक चीज लगेगी ना कि मुझे कुछ क्लैरिटी नहीं है किसी बात की, कुछ बात समझ में नहीं आ रही, आपके पास उस वक्त कोई ऐसा इंसान भी नहीं है जिससे आप कुछ राय ले सकें, तो आपको अपने विजन को क्लियर करने के लिए, अपने, अपने, अपने थॉट्स को अपना क्लियर करने के लिए आपको मैं एंड में ये भी बताऊंगी कि आपको क्या वेयर करना है जो आपकी पॉजिटिविटी को एनहांस करेगा। लेकिन अगर आप जिम जाते हैं, वर्कआउट करते हैं और आप पसीना बहाते हैं, तो आपके लिए ये साल मेहनत करवाने के साथ साथ अच्छे रिजल्ट भी देगा। इस साल आपको हेल्थ इश्यूज, क्योंकि जो 9, 18 और 27 वाले होते हैं ना, चटपटे खाने के बहुत शौकीन होते हैं, तो चटपटा खाना, लेट नाइट खाना खाना इस साल आपको अवॉइड करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि नजर आ रहा है कि आपको स्टमक से रिलेटेड या फिर आपको एसिडिटी, आपका हार्ट बर्न हो सकता है, आपको, आपको जलन रह सकती है, जिसे कहते हैं ना थोड़ा सा खाना खाने के बाद जलन रहती है, पूरे पूरे चेस्ट में ब्लॉकेज सी फील होती है, या फिर जब सीजन चेंज होता है तो सीजनल जो खांसी जुकाम है वो, एसिडिटी, स्टमक के इश्यूज, उसका रीजन यही है कि आपका टाइम बाय टाइम खाना खाना, मसाला और चटपटेदार खाना खाना, जिसके आप बहुत शौकीन होते हैं। अगर आपको खाना भी है, कभी-कभी आप इन चीज़ों को खा सकते हैं, लेकिन अवॉइड करें कि आप एक तो इसको लेट नाइट ना खाएं, और अगर आप कुछ ऐसा खा रहे हैं तो आप एक मील ऐसा लें, उसके बाद दूसरा मील आप अवॉइड करें। इस साल आपको, आप अगर बड़ों की सेवा करते हैं, अगर आप किसी वृद्धाश्रम में अगर आप अनाथ आश्रम में, कुष्ठ आश्रम में, अगर आप बुजुर्ग लोगों को इस साल कुछ किसी भी तरह का कोई भी आप दान करते हैं, कोई आप सेवा करते हैं, वो आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी। लेकिन वो दान, वो सेवा आपको किसी को बतानी नहीं है, आपने चुपचाप से करनी है। आप इस साल आपका मेंटल, जैसे मैंने बताया कि आपको थोड़ा सा इश्यूज रह सकते हैं, लाइक आपको, आपको क्लैरिटी नहीं रहेगी, आपके किसी काम पे कंफ्यूजन रहेगी, तो आप यहाँ मैं आपको बोलूंगी कि आप एक मून स्टोन वेयर कर सकते हैं। लेकिन जितने भी मैं आपको चीजें बताऊंगी वो एक बार आप अपना न्यूमेरो चार्ट, अपनी कुंडली दिखाने के बाद ही वेयर करें। आपको जैसे मैंने बताया है कि इस साल आपको पेशेंस रखनी है, बहुत ज्यादा आपको गुस्सा नहीं दिखाना, पेशेंस रखनी है और खाने पीने पे आपको कंट्रोल रखना है। आप इस साल एक प्योर एनर्जाइज्ड अभिमंत्रित नौमुखी रुद्राक्ष, आप रेड कलर किसी भी फॉर्म में, आप चाहे वो रिंग फॉर्म में है, चाहे आप पेंडेंट फॉर्म में है, आप वेयर करें। और अपने सेवन चक्रास को बैलेंस रखने के लिए आप एक red carnelian with seven chakra with seven beads आप एक ब्रेसलेट फॉर्म में भी वेयर कर सकते हैं, टम्बल फॉर्म में भी वेयर कर सकते हैं, आप अपने वॉलेट में रख सकते हैं, आप अपने हाथ में वेयर कर सकते हैं, गले में वेयर कर सकते हैं। बट सारी चीजें, all thing should be pure energised और अभिमंत्रित। ये थे आपके कुछ टिप्स। इसके साथ ही आप अपनी साउथ की वॉल पर आप एक पंचमुखी हनुमान जी की आप फोटो एक रेड फ्रेम में आप वो लगा सकते हैं, या फिर आपके कोई भी गुरु हैं जिन्हें आप मानते हैं, आप किसी भी धर्म से हैं, आप अपने घर की ऑफिस की साउथ वॉल पे आप अपने उन गुरु की, अपने भगवान की जिन्हें आप मानते हैं, उनकी रेड और गोल्डन फ्रेम में आप वहां पर एक फोटो जरूर लगाएं। और अपने वर्क प्लेस पे, अपने घर पे काम करने से पहले एक बार उन्हें प्रणाम, उन्हें नमस्ते आप जरूर करें। इसके साथ ही आप साउथ की तरफ बैठ के इस साल अपने काम ज्यादा करें, चाहे आपका ऑफिस का काम है, चाहे आप स्टूडेंट हैं, आप कोशिश करें कि साउथ वेस्ट की तरफ बैठकर, पीठ आपकी साउथ वेस्ट की तरफ होनी चाहिए, बैठकर अपने सारे काम करें। तो ये थी नंबर 9, 18 और 27। क्या क्या प्रिकॉशंस उनको रखनी है, क्या क्या चीजें उनके साथ हो सकती हैं और उनको उन चीजों से ओवरकम कैसे करना है, सारा कुछ मैंने आपसे बताया। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो उसे लाइक भी करें, ज्यादा से ज्यादा 9, 18 और 27 वाले लोगों के साथ शेयर भी जरूर करें। आने वाली वीडियोस में आप और किस तरह की वीडियोस देखना पसंद करेंगे मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं। I wish you all a very happy and prosperous 2024।